आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, इस वीडियो में सारी ड्यू डेट्स के बारे में बताएंगे, चाहे वो INCOME TAX की हो चाहे वो GST की हो, क्योंकि इस बार ड्यू डेट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि अगर आपने प्लानिंग के साथ काम नहीं करा तो आपका जो फेस्टिवल है होली का त्योहार वो खराब हो सकता है, क्योंकि इस महीने ही 28-29 तारीख के आसपास होली है। अगर आपका वर्क फिनिश नहीं हुआ तो आप उस फेस्टिवल को अच्छे से एंजॉय नहीं कर पाएंगे। तो पहली ड्यू डेट्स INCOME TAX में जो आप लोगों को पता ही है 7 मार्च की होती है, किस चीज के लिए? टीडीएस के लिए। अगली जो ड्यू डेट्स है वो हमारी है 11 मार्च। 11 मार्च किसके लिए है? GSTR-1 वालों के लिए। सर इसे क्यों फाइल करें, अभी तो लेट फीस लगी नहीं रही। भैया इसे फाइल कर देना, नहीं तो सामने वाले को आईटीसी नहीं मिलेगा। जिन व्यक्तियों ने क्यूआरएमपी नहीं ले रखा उन्हें मंथली GSTR-1 करना है, जिसकी ड्यू डेट 11 मार्च है। भाई देखो, आपको करनी तो 11 को भी है, 12 को भी है, 13 को भी। अगर आप 11 को कर देंगे या उससे पहले कर देंगे तो सामने वाले को आईटीसी मिल जाएगा, अदरवाइज उसे आईटीसी नहीं मिलेगा, बाद में मिलेगा। इसी तरीके से पिछले महीने लोगों ने गलती करी, जिन लोगों ने क्यूआरएमपी स्कीम लिया हुआ था उन्होंने आईएफएफ नहीं भरा, तो आईएफएफ नहीं भरा तो सामने वाले को आईटीसी नहीं मिला। तो इसलिए इस बार 13 मार्च से पहले आईएफएफ भर देना। और ये जो मार्च में आप भरोगे आईएफएफ, अगर कोई बिल छूट गए हैं आप लोगों के तो वो वाले बिल भी इसके अंदर डाल देना, कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। अब 13 तारीख के बाद है 15 तारीख। हाँ भाई, ये 15 तारीख इंपॉर्टेंट है। 15 तारीख किस लिए इंपॉर्टेंट है? देखो भाई, अगर आप एडवांस टैक्स डिपॉजिट करना है, इसकी ये लास्ट इंस्टॉलमेंट है, तो आप अपनी बुक्स को फाइनल करके INCOME TAX की लायबिलिटी कैलकुलेट कर लो, और अगर एडवांस टैक्स अभी तक जमा नहीं करा है तो एडवांस टैक्स डिपॉजिट कर दो जिसकी लास्ट इंस्टॉलमेंट है। तो अगर आपको एडवांस टैक्स जमा करना है तो भर दो, इससे फायदा क्या होगा, आपके ऊपर इंटरेस्ट नहीं लगेगा। 15 तारीख को ही ईएसआई पीएफ जमा करना होता है। हाँ सर, ये तो हमें क्लियर है। इसके अलावा अगर आपका टैक्स बनता है, अगर आपका टैक्स बनता है तो टैक्स की जो डेट है वो है 25 मार्च। यहां पर हमने क्या करा है, इस मैगजीन के अंदर ना एक केस स्टडी दी है क्यूआरएमपी वालों के लिए। क्या केस स्टडी दी है सर? इसमें जो केस स्टडी है उसमें हमने बताया है कि किस व्यक्ति का टैक्स बनेगा, किस व्यक्ति का टैक्स नहीं बनेगा, और अगर उसका टैक्स बनता है तो उसे कैसे जमा करना है। तो आप ये क्यूआरएमपी वाली केस स्टडी भी हम इस मैगजीन से पढ़ सकते हैं। इसके अलावा सर डेट कौन सी है? 25 मार्च हो गई टैक्स पेमेंट की। इसके बाद आ जाओ 31 मार्च, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। 31 मार्च 9 9C की डेट है, ये तो आपको पता ही है। तो 9 9C में अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो आप हमारी स्पेशल पेन ड्राइव 9 9C की खरीद सकते हैं। इसके अलावा एक डेट हो रहा है, क्या डेट है? अगर कोई व्यक्ति कंपोजिशन स्कीम में जाना चाहता है, एक अप्रैल 2021 से। तो आपको ये पता होगा कि अगर उसे कंपोजिशन स्कीम में जाना है तो उसे एक फॉर्म भरना पड़ता है सी एम पी जीरो टू, तो उसकी भी लास्ट डेट 31 मार्च 2021 है। तो अगर आपका कोई क्लाइंट परेशान है नॉर्मल रिटर्न से और वो कंपोजिशन स्कीम में जाना चाहता है तो यही चांस है। अगर ये चांस खत्म हो गया तो फिर उसे एक साल बाद चांस मिलेगा। तो आप ध्यान रखें, अगर कोई व्यक्ति कंपोजिशन में जाना चाहता है तो उसके लिए भी लास्ट डेट यही है। इसके अलावा अगर आप एल यू टी फॉर्म फाइल करना चाहते हो, सर ये एल यू टी फॉर्म क्या होता है भाई, जब आप एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स या एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस करते हो विदाउट पेमेंट ऑफ टैक्स, तो उसमें एक एल यू टी की बात आती है कि आप एल यू टी के through without payment of tax में आप एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स और एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस कर देते हो। तो अगर वो आप एल यू टी फाइल करना है पोर्टल पर, उसकी भी लास्ट डेट 31 मार्च है। इसके अलावा सर और कौन सी डेट है भैया, ये G S T R 5 6 7 8 normally होता नहीं है, फिर भी हमने इसकी ड्यू डेट्स इसके अंदर डाल दी। सर उसके अलावा और कोई ड्यू डेट्स है क्या? हाँ जी, INCOME TAX रिटर्न की। INCOME TAX अगर किसी की बिलेटेड रिटर्न है जिन्होंने अभी तक फाइल नहीं करी है तो उनके लिए जो लास्ट डेट है 31 मार्च 2021 है फाइनेंशियल ईयर 19-20 की। अगर किसी की TDS RETURN रह रही है, टीसीएस की रिटर्न रह रही है, कौन से पीरियड की, क्वार्टर वन और क्वार्टर टू की, तो उसकी भी लास्ट डेट 31 मार्च 2021 है। तो यहां पर आप समझना, अगर आप 31 मार्च पे सारा काम करोगे तो जो आपका फेस्टिवल है 29-30 मार्च का होली का फेस्टिवल, वो खराब हो सकता है, इसलिए अपनी प्लानिंग पहले से ही करें। सर और क्या है मैगजीन के अंदर? भैया मैगजीन के अंदर हमने ना एक अब की बार बहुत शानदार ई इनवॉइसिंग के ऊपर एफएक्यू दिए हैं, जिससे आपके ई इनवॉइसिंग के सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। एक हमने आपको बताया इंटरप्ले बिटवीन 36/4 और 16/4 कि एक व्यक्ति दोनों सेक्शनों को या दो, एक सेक्शन और एक रूल को कैसे फॉलो कर सकता है, अगर इनमें से एक भी फॉलो नहीं करा तो आईटीसी कैसे नहीं मिलेगा और कब मिलेगा। तो आप इस वाली इंटरप्ले को भी देख सकते हैं। इसके साथ साथ हमने एसओपी दी है कि जो रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो रहे हैं, लोग बागों के जो रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो रहे हैं, तो डिपार्टमेंट ने एक एसओपी इशू करी है, उसके बारे में हमने बताया है। अभी हमने क्या बताया, कस्टम में, कस्टम में दो सर्कुलर आए हैं कि भाई अगर आपका प्रीवियस रिफंड कुछ बनता है तो और वो आपका अटका हुआ है तो इन सर्कुलर का यूज करके आप क्या कर सकते हो, रिफंड क्लेम कर सकते हो। इसके अलावा आपको पता होगा एक नोटिस पे रिकवरी के ऊपर एक हमारी क्या थी, एडवांस रूलिंग आई थी, इसके बारे में भी हमने इसमें चर्चा करी है। एक हमने क्या बताया, क्लोज 44, क्लोज 44 क्या है हमारी थ्री सी डी की क्लोज 44 है जो कि फाइनेंशियल ईयर 2021 पर एप्लीकेबल होगी। तो आपको अपने खर्चों की बाइफर्गेशन कैसे रखनी है थ्री सी डी के लिए, वो भी हमने इस मैगजीन में बताई है। एक हमने इसमें नया दिया है comparison of different form of business, कि मतलब कि क्या है, कोई कंपनी है कोई एलएलपी है, कोई वन पर्सन कंपनी है, कोई प्रोप्राइटरशिप है और कोई पार्टनरशिप है। इनमें से किसी व्यक्ति को कौन सा बिजनेस करना चाहिए, किस फॉर्म में बिजनेस करना चाहिए, हमने इसका क्या करा है, कंपैरिजन करके दिखाया है। तो अगर किसी को मैगजीन अभी तक नहीं मिली है वो इन नंबर पर व्हाट्सअप कर देगा और आपको वो मैगजीन मिल जाएगी। लेकिन आप ध्यान रखें, पहले अपनी मेल चेक कर ले, क्योंकि हमने आपको मेल भेज दी है और जब तक आपको मेल मिल गई होगी, अगर मेल नहीं मिली है इनबॉक्स में चेक कर ले, स्पैम में चेक कर ले, तभी इन्हें व्हाट्सअप करें, ठीक है ना, अदरवाइज ना करें। भैया जी ये बिल्कुल पेड मैगजीन है, फ्री मैगजीन नहीं है। फ्री मैगजीन सिर्फ हम आपको देते हैं मई 2020 की। अगर सैंपल के लिए फ्री मैगजीन चाहिए तो इस नंबर पर व्हाट्सअप करके ले सकते हैं। और हाँ, इस संडे कोई वेबिनार नहीं है, इस संडे कोई भी वेबिनार नहीं है, क्योंकि इस संडे से हमारा बैच सुपर थर्टी शुरू हो रहा है। इस संडे जो हम बात करेंगे अपनी पहली क्लास में, हम GST के अंदर जो 174 सेक्शन है उसका पूरा रिव्यू करेंगे और जो कॉन्स्टिट्यूशनल बैकग्राउंड है उसके बारे में बताएंगे। चार घंटे का हमारा ये सेशन होगा, ठीक है ना। अगर आपको इस बैच में ज्वाइन करना है तो आप इस बैच में ज्वाइन कर सकते हैं। दिल्ली एनसीआर वाले व्यक्ति फेस टू फेस आकर इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। और आपको बता दूं, नाइन और नाइन सी की डेट इकतीस मार्च है, इसके बाद बढ़ेगी नहीं। अगर आप स्पेशल पेन ड्राइव नाइन नाइन सी की लेना चाहते हैं या क्यू आर एम पी वगैरह की लेना चाहते हैं तो आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, KJ Classes के नाम से है। KJ Classes के नाम से प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड कर लेंगे, वहीं पर आपको फोन में वीडियो चल जाएगी प्ले स्टोर से ही। तो अगर आप ये लेना चाहते हैं, पेन ड्राइव लेना चाहते हैं, ऐप डाउनलोड करना चाहते हैं, मैगजीन लेना चाहते हैं या इस बैच में रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं या पेड मेंबरशिप लेना चाहते हैं तो इन दो नंबर पे व्हाट्सअप कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ। सब्सक्राइबर एक लाख तीस हजार हो गए, इसके लिए आप लोगों का धन्यवाद। लेकिन अगर आप अभी भी वीडियो देख रहे हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो ये बहुत गलत बात है। आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन दबा दीजिए और अगर आपने सब्सक्राइब कर दिया है तो अपने दोस्तों से सब्सक्राइब करा दीजिए। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। Thank you for watching.